अम शांतिंग आज 13 सितंबर 2030 बाबा के महवक्षें हैं मीठे बच्चें तुम्हारा किसी से भी वैर नहीं होना चाहिए जोके तुम हो सबके कल्यानकारी वैर रखने वाले को हाफ कास्ट ब्राम्भन कहींगे प्रश्ण है कौनसी स्विती बुद्धी में सदा रहे तो निर्भय बन जाएंगे उत्तर है सदा स्विती में रहे कि हम सच खंड के मालिक देवी देवता बन रहे हैं शरीर को कोई मारता भी है लिकिन आत्मा को मार नहीं सकता गोली शरीर को लगती है मैं आत्मा तो जा रही हूं बाबा के पास हमको क्या डर है हम बैठी है छत गिर जाती है हम बाबा के पास चले जाएंगे इसमें दरनेकी कोई बात नहीं ऐसा निर्भय बनना है धार्णा के लिए मुख्य सार है पहला कल युगीं तमुप्रधान संस्कारों को निकाल सच्चा ब्राम्भन बनना है किसी से भी वैर नहीं रखना है दुसरा निर्भय बनने के लिए आत्म अभिमानी रहने का अभ्यास करना है हम शिव शक्ती से ना है हमें तुम सच खंड का मालिक बनना है इसी नश्य में रहना है वर्दान है कल युगी वायु मंडल में रहते हुए उसके वाइब्रेशन से सेफ रहने वाले स्वराज्य अधिकारी भवर स्वराज्य अधिकारी उसे कहा जाता जिसे कोई भी करमेंद्रिय अपनी तरफ आकर्शित न करे सदा एक बाप की तरफ आकर्शित रहे किसी भी व्यक्ति ववस्तु की तरफ आकर्शन न जाए ऐसे राज्य अधिकारी ही तपस्वी है वही हंस बगुलों के कल्युगी वायुमंडल में रहते हुए सदा सेफ रहते हैं जरा भी दुनिया के वाइब्रेशन उन्हें आकर्शित नहीं करते सब कंप्लेन समाप्त हो जाती है स्लुगन है बुरेकों अच्छे में बदल देना ही उच ब्राम्भनों की श्रेश्ट शक्ती है आम शांते आम शांते प्राम्भनीड करते आम शांते झाल झाल